गुलाबी आंख है जो तेरी देखी है शेराबी दिल हेलो दोस्तों मेरे नाम आनक कुमार आप ये वीडियो दिख रहे हैं आज ये माश्टायन में आज हम बात करेंगे अच्छा आपकी क्लियर वाइस रिकॉर्डिंग के लिए सबसे अच्छा है कि आप कोई यूटूब वीडियो बना रहे हैं जिस पर आपको बोलने का काम रहता है तो उसके लिए भी बैस्ट है और इसके लिए आपको कोई अच्छा खासा माइक्रोफोन या माइक नहीं चाहि आप तो उसकी रिकॉर्डिंग के लिए तो जानेंगे इस टुटोरियल हो सब को चलिए पर शुरू करते हैं इस वीडियो में नमस्ते दोस्तों आपकी वीडियो देख रहे हैं आनंची भाष्टा चैनल पर चैनल को सस्क्राइब कीजिए चैनल पर बने रहने के लिए बैल स्टुडियो सबस्यादा लोग रिफर करते हैं उसके लिए मैं उसे तो इस काम के लिए रखते हों जैसे कि आपको तब मिक्सिंग करने हैं गाने की या प्रॉपर आपके पास वोकल नहीं है या आपको म्यूजिक प्रॉडियूस करना है तो इस पीशिली आप उसका यूज कर सकते हैं और आपको वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए नहीं कुऊंगा कि कहीं ना कहीं अनकमफर्टीब वॉइस रिकॉर्डिंग में और ऑडियंस की बात करें आप इसमें मूल्टिवल प्रॉपस से काम कर सकते हैं कि आपको मुझे साउंद चाहिए जैसे कि मैं पियानो लो प्राइज है तो मैं नेरेस्ट माइक रखके प्यानों की साउंड रिकॉर्ड कर लो तो इस हिसाब से भी बहुत ही जादा यूसफुल रहता है और जानते हैं एक्च्छल में किस तरीके से आप काम कर सकते हैं तो दोस्तों आज एडॉप ओडियंस की बात करेंगे जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा सॉट्वियर है आपने यह ओडियंस जो है काइस ही और काइस रियली बहुत ही जादा है आपकी वाइस के रिकॉर्ड करने में क्यूंकि बहुत सारे ऐसी अपलोडिट है योटूब पे वीडियो आई नो बट गाइस यह सॉट्वियर से और गाना जो होगा हमारा एक पुराना गाना गुलाबि आखे जो तीरी देखी तो स्टार्ट करते हैं इस मेसक तो यहां पे हम रिकॉर्डिंग पर यंद प्ले करते हैं गुलाबी एंड लैट स्टार्ट गुलाबी आंखें जो तेरी देखें शेराबी दिल हो गया समहलो मुझे को हो गया तो यह था पूरा सॉंग एंड अच्छा लगा हो तो लाइक शेर सुस्क्राइब चलू कीचे का मेरे चैनल को यहाँ पर करते हैं पुश एंड यह हो गई पूरी रिकॉर्डिंग तो कैस आप यहाँ पर जो देख रहे हैं यह हमारा गाना हो गया है पूरा रिकॉर्ड तो हम इसे थोड़ा सा वाल्यूम बढ़ा सकते हैं क्योंकि कैस मेरे एक जो मेरे पास माइक है वाइस वाला वह सिंगल माइक है तो इस पर हम प्ले करके भी देख सकते हैं लैट हमलना मुश्किल हो गया कुलाबे आँखें जो तेरी देख और यह काईस आप इसे देख सकते हैं कि कौन सा मुझे जो मेन साउंड थी काईस यह तो इस पेशली जो कंटिनियू वर्क करते हैं वह जादा सौच पाते हैं कि मैंने यहाँ पर लेहर ज्यादा आई है और यहां जी सेविन तक गई है तो गई जो सकेल होता है लोग वह ज्यादा अच्छी तरीके से समझते हैं यह नहीं कह रहा हूं कि मैंने बहुत ज्यादा अच्छा गया है पर यह है कि मैं आपको एक ट्राइल देना चाह रहा था और गाईस यहां पर हम इसे वीडियो को भी एडिट कर सकते हैं चाहें तो हम वीडियो में हाथ वाथ तो गाईस में ली जो है मेरा में टार्गेट वो है कि आडियो रिकॉर्ट करना वह आपको सिखाना है तो यहां साम कैसे निकालेंगे तो हम यहां पर जाएंगे और इसे करेंगे सेफ तो गई यहां पर ऑप्शन आ रहे हैं और यहां पर इसे सेफ कर लेते हैं और यहां पर पूछ रहा है इस फाइल गुलाबी आखे बाई आनल MP3 सेफ इंटु कंप्रेज लॉसी फॉर्मेट इसे फाइल पूछ रहा है तो हम पहले इस फार्मेट को सेफ कर लेते हैं जो किए इस मेरे पास यहां पर आ गया है मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं तो यहां पर काईज और एडिट करने के लिए अफल स्टूडिय मुझे जाला है इस बेस्तार बेस्तार गुलाबी आ यहां पर मैंने एक बेस्तार टूइनिंग है जो कि गाइस मेरे एक्चुली दो चार गाने और मैं रिकॉर्ड करता हूं ऐसी तो यहां पर हम इसका यूस करेंगे हाथवार इसका वाल्यूम जाता हो रहा है यहां आई तिंग मैच ने करेंगे पट मैं थोड़ा चार हो कि हा समलना मुश्किल हो गया कुलाबी आखें जो तेरी देखी शराबी दिल हो गया दिल में मेरे वावो तेरे तस्वीरे जैसे गाइस ट्रीनिंग आप अपने हिसाब से सैट कर सकते हैं तो काइस यह जो आपको सॉल्ट वेरे आपको ईसली गूगल से डाउलोड कर सकते हैं आफटर यू कैन इंजो लाइफस्टाम तो कि इस तरीके से आप पूरा आडियो का अनलीस कर सकते हैं तो कि इसका जो ओरिजनल फॉर्मेट वह भी मैं आपको सिखा देता हूं इसी में जैसका ओरिजनल फॉर्मेट था वह यह कह रहा था कि विंडो मीडिया पिलर इसमें त शायद यह होगा मंकी है I think क्योंकि इसका अपना ओर्डियोंस के नाम से नहीं आ रहा है तो यहां पर काई सही था इसका अपना फॉर्मेट बट यह पीडियेप दिखा रहा है I don't know what why तो इसमें इसी में डिरेक्टली खुल जाएगा यह सबसे ज्यादा अच्छा है तो अब यहां पर इसके फॉर्मेट में यहां गया है तो और इसकी काई से आप फाइल का साइज भी देखेंगे तो आपको लगेगा एक्चुली कि हां हमारा एक्चुल हां तो यह वाली फाइल जो गाइस हमने की थी जो लोस फॉर्मेट में नहीं थी पचास एम भी का तो इसमें हम बिल्कुल छेड़ चानी कर सकते हैं यह सपोर्ट के लिए इसमें सपोर्ट करेगा तो गाइस बागी आगे वीडियों बात करते हैं तो दोस् सारे फॉर्मेट दे रखे हैं लाइक MP3, WAV तो इस टाइप के फॉर्मेट ही हमें ज्यादा का यूस आते हैं बट कभी भी आप तब किसी भी करन्ट प्रजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इसमें यह कूंगा कि उसकी ओरिजिनल फाइल भी सेव करके रखे क्योंकि जैसे कि मैं MP3 में convert कर लेता हूँ तो वह फाइल मेरी 3-4 MB की बन जाती है और मैं किसी और फॉर्मेट में यूज कर लेता हूँ चार से 5 MB की बन जाती है तक आप उस प्रॉपर आडियो को आप क्योंकि बाद में कुछ चेंज करना हो तो आप MP3 में मज़ा नहीं है अगर जो कि आप अडॉप ओडियोंस में चेंज कर सकते तो गाइस यह थी फुल-फुल इंफॉमेशन अबाट दी ओडियोंस तो गाइस इवीड आपको अच्छ